नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका StudyWithAMC channel पर। दोस्तों, ये आपने उनसे वीडियोस को नहीं देखा है तो उनसे वीडियो के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, तो आप लोग वहां से उनसे वीडियोस को देख सकते हैं। नो बकबक करते हैं सीधे क्लास को स्टार्ट। वीडियो लाइक करने, शेयर करने कुछ भी मैं आप लोगों से नहीं कहूंगा, आप लोग को जो अच्छा लगे वो आप लोग कर सकते हैं। तो पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है। क्वेश्चन है कि महावीर की माँ कौन थी? महावीर की माँ कौन थी? तो महावीर की माँ थी त्रिशला। त्रिशला को और अन्य नाम से भी जाना जाता था, जैसे कि महावीर की माँ त्रिशला को रानी त्रिशला या त्रिशला देवी या फिर प्रिय कारणी या त्रिशला माता, माँ त्रिशला के नाम से भी जाना जाता था। और यदि क्वेश्चन ये पूछ ले कि महावीर जो है जैन धर्म के कितने नंबर के तीर्थंकर थे, तो ये कौन से तीर्थंकर थे? चौबीसवें। महावीर जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर थे। अगला भी क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है। क्वेश्चन है कि बेलिंगटन ट्रॉफी किस खेल के साथ जुड़ी हुई है? बेलिंगटन ट्रॉफी किस खेल के साथ जुड़ी हुई है? और आप लोग पीडीएफ फाइल को भी डाउनलोड जरूर किया करें, वो भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। सभी लोग आंसर करते रहे कमेंट बॉक्स में, बेलिंगटन ट्रॉफी किस खेल के साथ जुड़ी हुई है? तो ये जुड़ी हुई है किसके साथ? नौकायान के साथ। ऑप्शन डी नौकायान। अगला फिर क्वेश्चन है कि पूर्ण स्वराज की घोषणा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कहाँ के सत्र में हुई थी? पूर्ण स्वराज की घोषणा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कहाँ के सत्र में हुई थी? तो ये हुई थी कहाँ के सत्र में? लाहौर के सत्र में। ऑप्शन बी लाहौर। 1928 में पहली बार भारत का संविधान मोतीलाल नेहरू के अध्यक्षता में नेहरू समिति के द्वारा तैयार किया गया था और एक साल बाद दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर सत्र में कांग्रेस ने पूर्ण स्वतंत्र यानी कि पूर्ण स्वराज संकल्प पारित किया था। पूर्ण स्वराज संकल्प को पारित किया था कहाँ पे? लाहौर में। अगले क्वेश्चन को फिर देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है कि कर्क रेखा निम्नलिखित में से किस राज्य से होकर नहीं गुजरती है? पूछा गया क्या? नहीं गुजरती है, तो कहां से होकर नहीं गुजरती है ये आपको जल्दी से बताना है। तो ये नहीं गुजरती है कहां से? उड़ीसा से होकर नहीं गुजरती है, त्रिपुरा से गुजरती है, छत्तीसगढ़ से गुजरती है और राजस्थान से भी। यहाँ पर उड़ीसा से नहीं गुजरती है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि भारत में कर्क रेखा आठ राज्यों से होकर गुजरती है। वह राज्य कौन कौन से हैं? राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है कि निम्नलिखित में से किस राज्य में फ्लेमिंगो त्यौहार मनाया जाता है? कौन सा त्यौहार? फ्लेमिंगो त्यौहार कहाँ पे मनाया जाता है, किस राज्य में यह त्यौहार मनाया जाता है? तो यह मनाया जाता है कहाँ पे? आंध्र प्रदेश में। ऑप्शन सी आंध्र प्रदेश के नेल्लोर जिले में फ्लेमिंगो त्यौहार मनाया जाता है और यह त्यौहार उस क्षेत्र में फ्लेमिंगो के प्रवास को चिन्हित करता है और इसमें पर्यटन को बढ़ावा देना, संगीत, भोजन, ये सभी तरह तरह के चीज इसमें शामिल है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन देश के दोनों सदनों में से किसी भी सदन का सदस्य नहीं है? तो इसमें क्या नहीं है ये आपको बताना है। इसमें क्या नहीं है दोनों सदनों के सदस्य? सही आंसर दिए हुए क्या इसमें? राष्ट्रपति, ऑप्शन सी राष्ट्रपति। राष्ट्रपति इनमें से किसी भी सदन के सदस्य नहीं है। राष्ट्रपति दोनों में से किसी भी सदन का सदस्य नहीं है। लोकसभा का सदस्य होने के लिए एक व्यक्ति को सार्वजनिक वयस्क मताधिकार के माध्यम से निर्वाचित किया जाना चाहिए और राज्यसभा का सदस्य होने के लिए भी प्रतिनिधियों को निर्वाचन उस राज्य की विधानसभा के निर्वाचित सदस्यों द्वारा किया जाता है, जबकि राष्ट्रपति का चुनाव एक निर्णायक मंडल द्वारा किया जाता है जिसमें संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य शामिल होते हैं। और उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होता है और उसकी कार्यवाही के लिए उत्तरदायी भी होता है। ठीक है, तो राष्ट्रपति क्या है, दोनों सदनों में से किसी भी सदन का सदस्य नहीं होता है। क्वांटम सिद्धांत का प्रस्ताव किसने दिया था? क्वांटम सिद्धांत का प्रस्ताव किसने दिया था? तो यह सिद्धांत दिया था किसने? मैक्स प्लैंक ने। Max Planck, option B. Max Planck quantum theory को 1900 में भौतिक विज्ञानी मैक्स प्लैंक द्वारा प्रस्तावित किया गया था, जब उन्होंने एक धारणा बनाई कि ऊर्जा क्वांटा या फिर व्यक्तिगत इकाइयों से बनी होती है और यह सिद्धांत परमाणुओं और उपमितीय स्तर पर ऊर्जा और पदार्थ के व्यवहार और प्रकृति को बताता है। ठीक है, अगले क्वेश्चन को देखते हैं। फिर क्वेश्चन है कि शिवालिक पर्वत का पुराना नाम क्या है? शिवालिक पर्वत का पुराना नाम क्या है? जल्दी से सभी लोग आंसर करके बताएं, देखते हैं कितने लोग आंसर सही कर पाते हैं। इसमें सही आंसर कौन से दिए हुए हैं? इसमें सही आंसर है मानक पर्वत, ऑप्शन सी मानक पर्वत। ठीक है, अगले क्वेश्चन को देखते हैं। फिर अगला क्वेश्चन है कि यांत्रिक तरंगे कितने प्रकार की होती है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। यांत्रिक तरंगे कितने प्रकार की होती है? तो ये होती है कितने प्रकार के? तीन प्रकार के। कौन कौन से होते हैं तीन प्रकार के? तो तीन प्रकार के, पहला है अनुप्रस्थ तरंगे, दूसरा अनुदैर्ध्य तरंग, तीसरा सतह की तरंग। ये सब आप लोग याद जरूर रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाइड्रोजनीकरण प्रक्रिया इनमें से किससे जुड़ी है? हाइड्रोजनीकरण प्रक्रिया इनमें से किससे जुड़ी है? तो यह जुड़ी है इनमें से किससे? यह जुड़ी है खाद्य वसा से। खाद्य वसा ऑप्शन डी, खाद्य वसा ऑप्शन डी। हाइड्रोजनीकरण प्लेटिनम, पैलेडियम या फिर निकेल जैसे उत्प्रेरक की उपस्थिति में तत्वों या फिर यौगिक या आणविक हाइड्रोजन के बीच एक रासायनिक प्रक्रिया है और यह तरल वनस्पति तेलों को अर्ध ठोस या फिर ठोस वसा में परिवर्तित करता है।
अगले क्वेश्चन को देखते फिर अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है कि निम्न में से किसे इतिहास में सबसे पुराना काल कहा जाता है? सबसे पुराना काल किसे कहते हैं इतिहास में? और ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में बहुत बार पूछे गए हैं। इसमें सही आंसर कौन से दिए हुए हैं? पूरा पाषाण काल, ऑप्शन ए पूरा पाषाण काल। पूरा पाषाण युग को इतिहास में सबसे पुराना काल के रूप में जाना जाता है। इसका मतलब वह युग है जब पत्थर के औजारों का पहला उपयोग शुरू हुआ था। मध्य पाषाण युग के अंत में कृषि की शुरुआत हुई थी। ऑप्शन बी के बारे में कह रहे हैं हम लोग कि मध्य पाषाण युग के अंत में कृषि की शुरुआत हुई थी। और नव पाषाण देख रहे हैं ऑप्शन डी, तो नव पाषाण युग में बहुत सारे सामाजिक विकास हुए थे। ताम्र, ताम्र युग जो है तांबे का युग था, जहां प्रारंभिक तांबा धातु विज्ञान की शुरुआत हुई थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं फिर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पाक जल डमरू मध्य भारत को किस देश से अलग करता है? ये क्वेश्चन भी बहुत बार एग्जाम में पूछे गए हैं। पाक जलडमरू मध्य भारत को किस देश से अलग करता है? तो ये अलग करता है किस देश से? जल्दी से आप लोग आंसर करें। इसमें सही आंसर क्या है? ऑप्शन डी श्रीलंका। श्रीलंका इसमें बिल्कुल सही आंसर दिए हुए हैं। पाक जलडमरू मध्य एक जलडमरू मध्य है जो भारत और श्रीलंका को अलग करता है और यह बंगाल की खाड़ी को पाक से भी जोड़ता है। ठीक है, अगले क्वेश्चन को देखते हैं फिर। क्वेश्चन है कि प्लास्टर ऑफ पेरिस किसको गर्म करके प्राप्त किया जाता है? क्या चीज पूछा गया? प्लास्टर ऑफ पेरिस यानी कि पीओपी। पीओपी किससे प्राप्त होता है गर्म करने के बाद? जिप्सम को गर्म करके यह प्राप्त किया जाता है। अगला फिर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन है कि एक द्विफोकसी लेंस का उपयोग नेत्रों में इनमें से किस दोष के एक उपाय के रूप में किया जाता है? किस दोष के उपाय के रूप में द्विफोकसी लेंस का उपयोग किया जाता है? तो ये इस्तेमाल किया जाता है किसमें? जल्दी से आंसर करके बताएं। इसमें सही आंसर कौन से दिए हुए हैं? ऑप्शन बी जरा दूरदर्शिता। ऑप्शन बी जरा दूरदर्शिता इसमें बिल्कुल सही आंसर है। द्विफोकसी लेंस का इसमें इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, और यदि पूछे जाए हाइपरोपिया, देख रहे हैं हाइपरोपिया ऑप्शन ए, तो इसका उपाय होता है किसके लिए? अभी सारी लेंस के द्वारा। यदि ये दोष हो आंखों में, ये सभी दोष यहाँ पे लिखे हुए हैं, यदि ये दोष हो तो इसके लिए इस्तेमाल होते हैं कौन से लेंस? अभी सारी लेंस। और या फिर दृष्टि वैषम्य रोग हो तो इसके लिए सिलेंडरी लेंस का इस्तेमाल किया जाता है और अदूरदर्शिता के लिए अपसारी लेंस का इस्तेमाल किया जाता है। अगले क्वेश्चन को देखते हैं फिर, विश्व के इनमें से किस क्षेत्र में डावंस चारागाह पाया जाता है? कौन सा चारागाह? डावंस चारागाह कहाँ पे पाया जाता है?
तो ये पाया जाता है कहाँ पे? ऑस्ट्रेलिया में। ऑप्शन सी ऑस्ट्रेलिया में डावंस चारागाह पाया जाता है। उत्तरी अमेरिका में कौन सा पाया जाता है इसके बारे में मैंने आपको पहले बताया थे, प्रेरी, प्रेरी यहाँ पे पाए जाते हैं। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन को फिर देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है। क्वेश्चन है कि undoubted saving idea of India पुस्तक किस व्यक्तित्व पर आधारित है? Undoubted saving idea of India पुस्तक किस व्यक्तित्व पर आधारित है? तो यह आधारित है किस पे? पी चिदम्बरम पर। ऑप्शन सी पी चिदम्बरम पर यह आधारित एक पुस्तक है। अगला क्वेश्चन फिर आपके स्क्रीन पर कि इनमें से कौन सी एकमात्र नदी भारतीय थार रेगिस्तान में एकीकृत है? तो यह कहाँ पे है, वह कौन सी नदी है इसमें? वह नदी कौन सी दी हुई है? लूनी नदी। लूनी नदी ऑप्शन बी, लूनी नदी भारतीय थार रेगिस्तान में एकीकृत एकमात्र नदी है और यह अजमेर के पास अरावली पर्वतमाला की पुष्कर घाटी से निकलती है और गुजरात में कच्छ के रण की दलदली भूमि में समाप्त होती है। अगले क्वेश्चन को देख लेते हैं फिर। अगला क्वेश्चन है कि लोकसभा में बिहार को कितनी सीटें आवंटित है? लोकसभा में बिहार को कितनी सीटें आवंटित है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये और जल्दी से आंसर करके बताएं इसमें सही आंसर क्या है। ऑप्शन इसमें कौन सा सही है? सी चालीस। ऑप्शन सी चालीस इसमें बिल्कुल सही आंसर दिए हुए हैं। ये तो लोकसभा में सीटों की संख्या पूछी गई है और यदि पूछ ले कि राज्यसभा में सीटों की संख्या कितनी है बिहार की, तो कितनी हो जाएगी? सोलह। ठीक है, ये भी याद आप लोग जरूर रखें। ऑप्शन ए देख रहे हैं सोलह, यह राज्यसभा की सीटों की संख्या दी हुई है। और यदि पूछ ले कि विधानसभा में सीटों की संख्या कितनी है, तो विधानसभा में सीटों की संख्या है बिहार की दो सौ तैंतालीस। या फिर पूछ ले कि विधान परिषद में सीटों की संख्या कितनी है बिहार की, तो विधान परिषद में सीटों की संख्या है सेवेंटी फाइव यानी कि पचहत्तर। और राजधानी आप लोग जानते हैं बिहार की राजधानी क्या है? पटना। ये सब बताने की आवश्यकता नहीं है, ये सब आप लोग खुद जानते हैं। अगले क्वेश्चन को देखते हैं कि जैन धर्म के पहले तीर्थंकर कौन थे। तीर्थंकर से रिलेटेड क्वेश्चन एक ना एक जरूर पूछे जाएंगे एग्जाम में, तो आप लोग तीर्थंकर को जरूर देख ले। चौबीस चौबीसों तीर्थंकर जो है देख लिए सीरियल वाइज कि कौन कितने तीर्थंकर कौन थे। ठीक है, तो इसे आप लोग जरूर से जरूर ध्यान में रखें। फिलहाल यहाँ पे सही आंसर कौन सा है? ऋषभदेव। ऋषभदेव ऑप्शन डी बिल्कुल सही आंसर है। और जो अरिष्टनेमी देख रहे हैं, अरिष्टनेमी जैन धर्म में बाईसवें तीर्थंकर थे। और बात करें पार्श्वनाथ की, तो पार्श्वनाथ जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकर थे। और बच जाते हैं क्या हम यहाँ पे अजीतनाथ, तो अजीतनाथ जैन धर्म के दूसरे तीर्थंकर थे। इस तरह से जो भी और अन्य तीर्थंकर हैं उनके नाम भी और नंबर जरूर याद रखें। क्वेश्चन फिर है कि जस्तेदार लोहे की चादरें किससे लेपित होती है? जस्तेदार लोहे की चादरें किससे लेपित होती है? तो ये लेपित होती है किससे? ये लेपित होती है जिंक से। ऑप्शन सी जिंक से यह लेपित की जाती है।
जो कि जंग लगने से बचाती है स्टील को और लोहे को, ये एक सुरक्षा प्रदान करती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान में निम्नलिखित में से कौन भारत में केंद्रीय बजट के विषय से संबंधित है? केंद्रीय बजट के विषय से कौन सा अनुच्छेद संबंधित है? तो वह अनुच्छेद कौन सा संबंधित है इसमें? अनुच्छेद 112, ऑप्शन बी अनुच्छेद 112 इसमें बिल्कुल सही आंसर दिए हुए। फिलहाल जितने भी अनुच्छेद हैं हम सभी के बारे में जान लेते हैं हम लोग। तो अनुच्छेद 110 क्या है? अनुच्छेद 110 है धन विधेयक। इसका विषय क्या है? धन विधेयक। अब देखते हैं इसमें कौन सा अनुच्छेद 115 जो दिख रहे हैं ऑप्शन सी, तो अनुच्छेद 115 क्या है? तो यह क्या है? अनुपूरक, अतिरिक्त और अधिक अनुदान से संबंधित यह है। और अनुच्छेद 117 क्या है? तो अनुच्छेद 117 है वित्तीय विधेयक। तो अनुच्छेद से रिलेटेड भी क्वेश्चन एग्जाम में होते हैं, तो आप लोग अनुच्छेद भी जरूर ध्यान में रखें। क्वेश्चन फिर आपके स्क्रीन पर कि निम्नलिखित में से कौन सा प्रत्यक्ष कर का उदाहरण नहीं है? इसमें प्रत्यक्ष कर का उदाहरण क्या नहीं है? तो सेवा कर जो देख रहे हैं ऑप्शन सी, या प्रत्यक्ष कर का उदाहरण नहीं है। सेवा कर अप्रत्यक्ष कर का उदाहरण है क्योंकि इसे अंतिम उपभोक्ता को निर्माता द्वारा पारित किया जाता है और सरकार को सीधे नहीं दिया जाता है। अब प्रत्यक्ष कर क्या होते हैं? प्रत्यक्ष कर वह कर हैं जो सरकार द्वारा सीधे व्यक्तियों या फिर निगमों पर लगाया जाता है। प्रत्यक्ष कर जैसे कि निगम कर, आयकर और सामाजिक सुरक्षा योगदान आदि इसमें शामिल होते हैं। अप्रत्यक्ष कर के रूप में क्या क्या है, जैसे कि जीएसटी, मूल्य वर्धित कर या फिर उत्पाद शुल्क, ये सभी अप्रत्यक्ष कर होते हैं। तो दोनों में आपने अंतर समझ लिया। अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन फिर आपके स्क्रीन पे कि भारत में मुद्रा आपूर्ति को कौन नियंत्रित करता है? भारत में मुद्रा आपूर्ति को नियंत्रित करता है कौन? भारतीय रिजर्व बैंक। भारतीय रिजर्व बैंक। और आप लोगों के लिए आज का क्वेश्चन है कि भारतीय रिजर्व बैंक के वर्तमान में गवर्नर कौन है? आरबीआई के गवर्नर अभी वर्तमान में कौन है? आप लोग कमेंट करके अवश्य बताएं, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं अब बिना देरी के जल्दी से। क्वेश्चन फिर है कि किस प्रकार का कर व्यक्ति की आय में वृद्धि के साथ बढ़ता है? किस प्रकार का कर व्यक्ति की आय में वृद्धि के साथ बढ़ता है? तो वृद्धि के साथ बढ़ता है कौन सा इसमें? जल्दी से सभी लोग आंसर कर बताएं इसमें सही आंसर कौन से हैं, इसमें सही आंसर कौन से दिए हुए हैं। तो सही आंसर इसमें क्या है? इसमें सही आंसर है प्रगतिशील कर। प्रगतिशील कर ऑप्शन बी। अगला भी क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन है कि इन देशों में से कौन सा स्थल सीमा देश है? तो स्थल सीमा देश इसमें क्या है? स्थल सीमा देश इसमें है मंगोलिया, ऑप्शन डी मंगोलिया। अगला भी क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे कि सत्यव्रत कादियान निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित हैं? तो यह संबंधित है किस खेल से? कुश्ती से, ऑप्शन सी कुश्ती।
हॉक उन्नत जेट विमान पर उड़ान भरने वाली पहली महिला फाइटर पायलट कौन है? यहाँ पे दो बार उड़ान हो गए तो एक बार उड़ान को काट देते हैं। वह इसमें सही आंसर कौन से दिए हुए हैं? इसमें सही आंसर क्या है? Mohana Singh, option C, option C. निम्नलिखित में से किस स्थान पर घोड़े की हड्डियों के अवशेष पाए गए हैं? घोड़े की हड्डियों के अवशेष पाए गए हैं कहाँ पे? सुरकोटदा में, सुरकोटदा, ऑप्शन बी। अगला फिर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन है कि इनमें से किस महाजनपद की राजधानी प्राचीन इंद्रप्रस्थ था? प्राचीन इंद्रप्रस्थ इनमें से किसकी राजधानी है? तो किसकी राजधानी है? कुरु की, कुरु, ऑप्शन सी। अगला फिर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, मिस इंडिया 2019 का खिताब किसने जीता है? मिस इंडिया 2019 का खिताब किसने जीता है? तो यह खिताब जीता है किन्होंने? सुमन राव ने, ऑप्शन ए सुमन राव। अगला फिर क्वेश्चन है कि इनमें से किस भारत में स्थानीय स्वायत्त शासन के रूप में जाना जाता है? क्या क्वेश्चन? इनमें से किसे भारत में स्थानीय स्वायत्त शासन के रूप में जाना जाता है? तो स्वायत्त शासन के रूप में जाना जाता है किसे? लॉर्ड रिपन को, लॉर्ड रिपन, ऑप्शन बी। अगला भी क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा तत्व एक उपधातु है? इसमें कौन सा तत्व एक उपधातु है? तो उपधातु इसमें क्या है? सिलिकॉन, सिलिकॉन एक उपधातु है। मानव शरीर में लगभग कितनी कोशिकाएं हैं? तो मानव शरीर में लगभग कोशिकाओं की संख्या है 37 ट्रिलियन, 37 ट्रिलियन, ऑप्शन सी। अगला फिर क्वेश्चन है कि बंगाल का अंतिम नवाब कौन था? बंगाल का अंतिम नवाब कौन था? तो इसका नाम क्या था? Mansur Ali Khan, Mansur Ali Khan, option A. सोलहवीं शताब्दी के प्रसिद्ध काव्य सूरसागर की रचना किसने की थी? किसकी रचना? सूरसागर की। तो सूरसागर की रचना की थी किन्होंने? सूरदास ने। सूरसागर, सु इसमें लगे हुए आगे में, और सूरदास, तो इस तरह से भी आप लोग याद रख सकते हैं सूरदास, ठीक है। तो इसमें सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी सूरदास। तो 35 क्वेश्चन शामिल किए गए थे। आपको आज का वीडियो कैसा लगा आप लोग नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो को लाइक शेयर करने कुछ मैं नहीं कहूंगा, आप लोग खुद समझदार है, जो आप लोगों को ठीक लगे वो आप लोग कर सकते हैं। वीडियो अच्छे लगे तो आप लाइक करें, नहीं अच्छे लगे तो आप लोग डिसलाइक करें, जो भी हो आपकी मर्जी। बाकी मिलते हैं आपसे एक और नए वीडियो के साथ। पीडीएफ फाइल के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, तो आप लोग वहां से पीडीएफ फाइल को डाउनलोड करके भी पढ़ सकते हैं और रिवाइज कर सकते हैं। तो मैं मिलता हूं आपसे एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।